शर्मा और rewari ki badi khabre देखने के लिए आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। बड़ी खबर rewari की पहली मैं बता देता हूँ, rewari में हुआ बड़ा हादसा, एक व्यक्ति की मौत। देखिए rewari के अंदर आए दिन ये घटना लगातार बढ़ती जा रही है जिसमें एक्सीडेंट के मामले आ रहे हैं। इसी के चलते एक और मामला है जिसके अंदर एक व्यक्ति की मौत हो गई है। जो घटना हुई है माजरा के पास हुई है। माजरा के पास एक तेज रफ्तार से कार आ रही थी जिसने एक बाइक वाले को टक्कर मार दी। बाइक वाले जिसको टक्कर मारी उसका नाम महिपाल बताया जा रहा था और टक्कर लगने के बाद वो व्यक्ति वहां पर गिर गया, घायल हो गया। इसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया जहां पर डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। अब देखिए कार की जो टक्कर लगने के बाद उस व्यक्ति की जो मौत हुई है वो कहाँ का है? वो व्यक्ति बहरमपुर भड़ंगी निवासी है और इसकी उम्र लगभग तैंतीस साल के आसपास है और महिपाल उसका नाम है। अब आप देख सकते हैं कि एक्सीडेंट के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। एक बड़ा हादसा है जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई है। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर, rewari में एक महिला गिरफ्तार। देखिए ये जो खबर है इसमें महिला ही गिरफ्तार गई और महिला क्या हम दंपत्ति कह सकते हैं, एक दंपत्ति को गिरफ्तार किया गया है। पूरी खबर ये कि देखिए सवा साल पहले, आज से लगभग सवा साल पहले ऑटो से लाखों रुपए की चोरी करने का मामला सुलझ गया और पुलिस ने आरोपित दंपत्ति को दबोच लिया। बड़ी खबर है कि सवा साल पहले एक टेम्पू के अंदर एक महिला बैठी थी जिसको कुछ लोगों ने मिलकर लूट लिया था। इस मामले में पुलिस ने दो आरोपितों को पकड़ लिया जिसमें दंपत्ति, एक महिला और एक आदमी दोनों। और इसके बाद उन्होंने देखिए क्या खुलासा किया। उन्होंने बड़ा खुलासा ये किया है, उन्होंने कहा है कि उनके साथ चार लोग और थे। अब देखिए पुलिस ने क्या कहा है कि हम चारों लोगों को पकड़ने के लिए जो टीमें हैं वो भेज रहे हैं और इसके बाद उन लोगों को हम जल्द से जल्द पकड़ लेंगे। बताया जा रहा है कि जो महिला इन्होंने जिनको लूटा था, जिस महिला को, उसके बैग में काफ़ी लाखों रुपए रखे थे और इसके साथ ही प-, सॉरी हम कह सकते हैं काफ़ी लाखों के भू-, आभूषण वगैरह रखे थे और रुपए भी रखे थे जो इन्होंने चोरी कर लिए थे। ये महिला है जिसके इन्होंने चोरी किए थे, ये अपनी कहीं जा रही थी, गुरुग्राम के अंदर जा रही थी एनिवर्सरी वगैरह में, तो इसके चलते इस महिला ने फिर पुलिस को शिकायत दे दी थी और पुलिस ने अब दो आरोपितों को इसके अंदर पकड़ा है। लगभग सवा साल बाद ये दोनों आरोपित दबोच लिए गए हैं। इसके बाद तीसरी बड़ी खबर, rewari में महिला से मारपीट। देखिए rewari में महिला से मारपीट का नया मामला सामने निकल के आया है। मंदोला के अंदर पिस्तौल तानकर एक महिला को निर्ममता से पीटने व उसके आभूषण चोरी करने के आरोप में पुलिस ने दस से अधिक लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। अस्पताल में उपचाराधीन महिला की अभी भी आरोपियों से जान से खतरा ये बताया जा रहा है। आरोपियों ने कहा था कि मतलब देखिए आरोपी जो भी है उनसे ही कहा है, मैं महिला क्या कह रही है, महिला कह रही है पुलिस से कि जो भी आरोपी है उनसे अभी भी उनको खतरा है। पुलिस को ध्यान जो बयान वगैरह दिया गया उसमें बताया कि घर में रात के समय गांव का ही एक व्यक्ति घुस गया था। उसने 112 नंबर पर कॉल करके घटना की सूचना दी। इसके बाद वो वहां से भाग गया और रंजिश रखने लगा। इसके चलते ये मामला, ये बताया जा रहा है कि रंजिश के चलते ये मामला हुआ है। हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि जो पुलिस बताएगी क्या है। और आपको इसके बाद आज की अगली खबर बताता हूँ। आज से होगा असली मुकाबला। बिल्कुल सही सुना आपने। देखिए पंचायत चुनाव है और आज तैयार होगी असली जंग मैदान। सिंबल, आज सिंबल मिल जाएंगे और उसके साथ प्रत्याशी बजाएंगे बिगुल। सिंबल के साथ मतलब जो भी सिंबल प्रत्याशी को मिला या मिलेगा उसके साथ आज से जो भी प्रचार शुरू कर दिया जाएगा। आपको ये भी बता देता हूँ कि अभी तक नाम वापस लेने की जो थी कि भाई नाम कोई वापस लेना चाहे तो ले सकता है, तो इसके चलते कुछ लोगों ने नाम वापस भी दिए। नाम वापसी के साथ फाइनल लिस्ट अब बन गई है और आज से अब बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से प्रचार प्रसार शुरू हो जाएगा। इसके बाद आज की आखिरी खबर देखिए, आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। chath pooja, chath pooja जो आप सभी को पता है, मैंने कि बताया था कि आपको 30 तारीख को ये जो पूरी अच्छी तरीके से त्यौहार मनाया जाएगा। तो डूबते सूर्य को अर्घ देकर व्रतियों ने की परिवार की सुख समृद्धि की कामना, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं chath pooja का। इसी के साथ आज की खबर यहीं तक। शाम को फिर मिलते हैं 8 बजे। धन्यवाद।